दोस्तार में मैं माही सिंग और आप देख रहे हैं निकसाई न्यूज उत्रप्रदेश के उप्चुना को लेकर सियासी पाचियों की तरब से अपनी उमीदवारों के नाम का एलान किया जो रहा है इसी करम में उत्रप्रदेश में सपा और कॉंग्रेस के गड़बंधन को ले कि अपार्टी सिर्फ महापूर्सों का अपमान करना जानती है आज जो कुछ भी लखनों में हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था बीजेपी के लोग जेपी एनाइसी को किसी गुजरात के बेपारी को बेच चुके होंगे या बेचने की तैयारी कर रहे होंगे वही समाजवा समाजवादी पार्टी दौरा उत्तरप्रदेश के उप्चुनाओं के लिए छे प्रत्यासियों के नामों का ऐलान कर दिया गया है जबकि कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से असपस्ट किया गया है कि वह उत्तरप्रदेश में पांस सीटों पर उप्चुनाओं लड़ने की तैयारी में रहे और सबसे प्रमुख बात जिन सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी की सबसे जादा दावेदारी थी उन्हीं सीटों पर समाजवादी पार्टी ने अपनी छे उमीद वारों की नाम का एलान कर दिया है उप्चुना की सीटों को लेकर देखे जा रहे हैं इस रस् हम इस बारे में अपने राष्टी नेत्रतों को अउगत करा चुके हैं वही राष्टी नेत्रतों का जो भी फैसला होगा वह हमें मान्य होगा और वहीं एक इंटर्ब्यू के दरान जब उनसे पुछा गया कि क्या आप भी फूलपुर और मजवा से चुनाव लड़ने वाल लड़ेंगे और भारतिय जंता पाटी को पूरी मजबूती से हराने का काम करेंगे महीं कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि दोनों तरफ से गड़बंदन धर्म का पालन हो रहा है महीं समाजवादी पाटी प्रमोख अखलेश यादों ने जेडियों को नसीहत वा इस पर विचार करना चाहिए आज जो कुछ भी लखनव में हुआ वह नहीं होना चाहिए था वहीं भारतिय जंता पार्टी महापूर्स का अपमान करना चाहती है और वो कहीं न कहीं किसी ना किसी भाने से इस तरीके की हरकते और कवायत करती हुए नसर आती है अब देखना अंग्रेस पार्टी इस गड़ वन्धन को निभा पाती है आप लिए श्यादों फिर से लोग सबाद चुनाव की तरह बाजी मारते रूब सराएंगे फिलाल इन सब मुद्दों को लेकर आपका क्या क्या कुछ कहना है आप हमें कमेंट डॉक्स में जरू बताएगा फिलाल के लिए वह सितने देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहीगा